हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज जो ये वीडियो मैं लेके आपके लिए आ रहा हूँ ये है आशा वर्कर भर्ती से संबंधित कुछ अपडेट तो ज़्यादा नहीं मिल पाई है। आपको पता होगा कि इकतीस अगस्त को ये जो केस था ये हाई कोर्ट में लगा था। उसके बाद इसमें एक हफ्ते का टाइम जो दिया गया था पिटिशनर को दिया गया था, यानी कि रीनन कुमारी को दिया गया था काउंटर एफिडेविट दायर करने के लिए, लेकिन उसके बाद इसमें कुछ भी हलचल नहीं हुई है। अब आप ये मान के चले कि ये किसकी इसमें फॉल्ट हो सकता है, इस भर्ती को जो फंसाने में आपको किसका योगदान लग रहा है कि कब से ये भर्ती फंस फंसी हुई है। अगर ये भर्ती कंप्लीट हो चुकी होती तो आपको लगभग छः सिक्स मंथ आपको ज्वाइन किए हुए हो चुके होते हो हेल्थ डिपार्टमेंट में। और यही सरकार का खामियाजा इसमें बहुत से एस्पिरेंट को, हज़ारों एस्पिरेंट्स को भुगतना पड़ रहा है। हर बार इस तरह के जो डिसीज़न होते हैं गवर्नमेंट के वो एस्पिरेंट्स को फंसा देते हैं। जैसे कि आप देख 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 सकते हैं कि इसमें इकतीस को जो सुनवाई हुई थी, लेकिन आज तक हाई कोर्ट की वेबसाइट में ये कुछ अपडेट नहीं हुआ है कि कब इसकी नेक्स्ट सुनवाई होगी। और जैसे कि आप इसमें भी देख सकते हैं कि यहाँ पर भी ये मैंने कल ही चेक किया है, कल ही रात को चेक किया है कि हाई कोर्ट पे इसमें कोई भी डेट आगे नहीं दी गई है। तो या तो इसमें सरकार द्वारा अपना एफिडेविट दायर कर दिया गया है या आप कोर्ट इसमें अंतिम अपना फैसला सुनाएगा सुनाएगा, लेकिन कब इसमें का फैसला सुनाएगा ये तो कोर्ट ही बता सकते हैं। तो आ, मुझे पता है कि आप सभी जो एस्पिरेंट है इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि job की ज़रूरत आजकल के टाइम में बहुत सभी को होती है। आप देख पा रहे होंगे हिमाचल में जो job की आजकल हाल हालात चल रहे हैं वो काफ़ी दयनीय चल रहे हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि हिमाचल में हर एक भर्ती आजकल के टाइम में रुक चुकी है, चाहे वो हमीरपुर कमीशन जहाँ से होता था वहाँ की सारी भर्तियाँ रुक चुकी हैं। और हिमाचल में पिछले दस मंथ से एक भी पोस्ट किसी सरकारी विभागों में नहीं भरा गया है। तो मैं आप सभी की दुविधाओं को समझ सकता हूँ कि एक job की जो नीड्स होती है वो आदमी के लिए कितनी ज़रूरी होती है। समाज वालों का प्रेशर रहता है और ख़ुद का घर वालों का काफ़ी प्रेशर आपको झेलना पड़ता है। तो इसीलिए मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप सभी का जो ये कोर्ट का फैसला जल्दी आ जाए और आप सभी को जो है इसके पद पर ज्वाइनिंग मिल जाए। तो आपको मैं ये बता दूँ कि मैं खुद जो इस हेल्थ डिपार्टमेंट में डिस्ट्रिक्ट आशा कोऑर्डिनेटर के पद पर तैनात हूँ, तो मुझे इसकी news मिलती रहती है। और जैसा कि मुझे लग रहा है कि जब अब अंतिम जो इसकी हियरिंग होने वाली है, जिसमें लास्ट ही जज साहब के द्वारा इसमें जो फैसला सुनाया जाएगा, तो जैसे ही इसका जो फैसला आता है विद इन एक या दो दिन के बाद हमें जो स्टेट शिमला जो है नेशनल हेल्थ मिशन का जो डायरेक्टरेट है वहाँ से इसके ऑर्डर आ जाएंगे सभी डिस्ट्रिक्ट को और फिर इसका रिज़ल्ट रिलीज़ किया जाएगा। तो अपने एंड पे जो डिस्ट्रिक्ट में है रिज़ल्ट को तैयार रखा गया है।
जैसे ही डिस्ट्रिक्ट शिमला से हमें ये ऑर्डर मिलते हैं कि रिज़ल्ट रिलीज़ कर दिया जाए तो रिज़ल्ट इसका रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो आप थोड़ा सा अपने में धैर्य बना के रखें और बहुत जल्दी इसका अब रिज़ल्ट हाई कोर्ट से देखने को मिल जाएगा। तो आज इसमें अपडेट से रिलेटेड तो कोई news नहीं है कि कब इसमें फ़ैसला सुनाया जाएगा। काफ़ी दिन से मैं पता कर रहा हूँ तो वो बोलते हैं कि इसको केस को अभी रिज़र्व रखा गया है, जज साहब कब इसका फ़ैसला सुनाते हैं तो ये जानने वाली बात रहेगी। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि काफ़ी लंबे समय से ये केस चला हुआ है, लगभग आपके ग्यारह मंथ हो चुके हैं। ग्यारह मंथ से अगर ये रिज़ल्ट आपका आ जाता तो आपको लगभग नौ से दस महीने हेल्थ डिपार्टमेंट में ज्वाइनिंग किए हुए हो जाते। तो यही विडम्बना है सरकार की कि सरकार कुछ भी अगर रोज़गार भी देती है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ अपना अभिशाप ज़रूर छोड़ जाती है। तो इसमें देख पा रहे होंगे कि ये जो भर्ती थी 2022 में भी निकली थी, जो कि भाजपा के टाइम में, जिसमें लगभग 700 के करीब उस टाइम पे भी पद थे। और जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो जो नेक्स्ट गवर्नमेंट थी कांग्रेस की, तो उन्होंने पुरानी भर्ती को कैंसिल कर दिया था। उसमें जो भर्ती में, जो 2022 की भर्ती में लगभग ऑलमोस्ट 90 परसेंट तक प्रोसेस आपका कंप्लीट हो चुका था, बस फाइनल रिजल्ट ही उसमें आना था। लेकिन नई गवर्नमेंट आने पर वो पुरानी भर्ती को कैंसिल कर दिया गया और नई पदों को निकाल दिया गया। और उसी बेस पे जो पुराने कैंडिडेट थे 2022 वाले, उन्होंने इसमें पिटीशन लगाई हुई है कि पुराना जो रिज़ल्ट है उसे क्यों कैंसिल किया गया, और उसी वजह से ये भर्ती आपको कोर्ट में देखने को मिल रही है। तो अब इसमें आगे क्या होगा ये तो अब कोर्ट के डिसीज़न के बाद ही बताया जा सकता है, लेकिन आप इसमें चिंता ना कीजिए क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट द्वारा जो इसका रिज़ल्ट है प्रिपेयर रखा गया है। बहुत जल्द आपको ये कोर्ट का डिसीज़न भी देखने को मिल जाएगा। तो यही आज की वीडियो थी, ज़्यादा कुछ तो अपडेट नहीं था, लेकिन आपको ये मोटिवेशन थी कि आप धैर्य बनाए रखें, बहुत जल्द आपको ये job मिल जाएगी। जो इसमें डिज़र्व करने वाले कैंडिडेट है उनको ये job मिलेगी। तो आपको पता है कि इसमें जो इंटरव्यू पैनल में बैठते थे वो आपके B D O, C D P O और बी एम ओज़ बैठते हैं, उन्हीं में ही, उन्हीं के बेस पे ही इसमें जो इंटरव्यू के मार्क्स आपको लगते हैं। तो यही आज की वीडियो लेके मैं आपको आ गया था। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। फिर इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।